हेलो एस्पायरेंट्स, कैसे हो सब? लास्ट सिक्सटी डेज बचे हैं एग्जाम के अंदर, लास्ट सिक्सटी डेज बचे हैं और आपकी तो तैयारी है वो अगर अच्छी अभी भी नहीं हो पा रही है तो अभी अगर आप स्टार्ट करना चाह रहे हो, सीरियस अगर होना चाह रहे हो तो वीडियो देख सकते हो। तो भैया Time Table आपको मिल जाएगा, ठीक है, Time Table आपको मिल जाएगा। आपको अब ये लग रहा है कि हाँ यार मेरा तो टाइम सेट नहीं हो रहा, ठीक है, कोई मेरे को Time Table ढंग का सा बता दे कि हाँ इस तरीके से आप पढ़ लो तो मैं अच्छे से पढ़ सकता हूँ, मैं डिसिप्लिन तो रख सकता हूँ कम से कम, ठीक है, तो वो आपको मिल जाएगा। और क्या मैं दे सकता हूँ आपको, डेली टॉपिक प्लानर आपको दे दूंगा। कैसे आपकी तैयारी, मान लो आपने पढ़ लिया है ट्वेल्थ के, ट्वेल्थ के बायो के पांच चैप्टर आपने पढ़ रखे हैं, ठीक है, और इलेवंथ के केमिस्ट्री के दो चैप्टर आपने पढ़ रखे हैं, तो अब अगर सबके लिए मैं एक ही Time Table दे दूंगा, ठीक है, एक ही शेड्यूल दे दूंगा आपके लिए टॉपिक्स का, तो फिर वो दिक्कत होगी ना, आपको तो पहले से पढ़ा हुआ है। तो आप मुझे मैसेज करके बता सकते हो ना कि हाँ अब भैया हमने इतना कोर्स कर लिया है, तो उसके आगे का, उसके आगे का आपको मैं डेली का टॉपिक आपको कितना, कौन सा टॉपिक आपको डेली करने हैं। जैसे मान लो कल आपको मान लो ट्वेल्थ का बायो का फर्स्ट चैप्टर करना है और इलेवंथ की केमिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर करना है, ठीक है, तो ऐसे मैं आपको डेली के टॉपिक प्लानर दूंगा और फिर आपको शाम को उस प्लानर के अंदर टिक मारना है कि हाँ भैया हमारा ये हो चुका है। तो ये सबके लिए अलग-अलग होगा, तो पहले आपको मैसेज करके मेरे को बताना पड़ेगा कि हाँ हमारा इतना सिलेबस हो चुका है। फिर आपको क्या मिल जाएगा, वन शॉट वीडियोस मिल जाएंगे। वन शॉट वीडियोस जो ऑलरेडी चल रहे हैं biology के, जैसे ही biology कंप्लीट होंगे केमिस्ट्री स्टार्ट हो जाएगी, तो आपकी जो वन शॉट वीडियोस वो मिल जाएंगे। और कुछ लोगों को ये बहुत वो हो रखी है कि हाँ हमें नोट्स मिल जाए, कहीं से नोट्स मिल जाए तो हम तो पता नहीं क्या ही कर देंगे। तो नोट्स मैंने ये लिख दिया, मैंने कुछ भी लिख दिया, ठीक है, मैंने कोई भी टॉपिक लिख दिया, ठीक है, कोई भी वर्ड लिख दिया, कार्डियक साइकिल लिख दी, कार्डियक लिख दिया मैंने, ठीक है, और मैंने ये ऐसे एरो बना दिया, ऐसे एरो बना दिया, इसका मतलब बहुत कुछ है, इसका मतलब बहुत कुछ है। ये आपको वन शॉट वीडियो देखोगे तभी पता चलेगा। नोट्स के अंदर ऐसा लिख रखा है, क्या ही समझ लोगे इसका, क्या ही समझ लोगे। तो सीधा नोट्स के पीछे ना भागी, पहले वीडियो देख लें, फिर आप नोट्स भी आपको मिल जाएंगे, Short Notes मिल जाएंगे, पूरी एनसीईआरटी कवर हुई होती है, ठीक है। अगर आप चालीस मिनट भी, अगर मेरे चालीस पचास मिनट का एक लेक्चर होता है, तो अगर चालीस मिनट भी आप एक चैप्टर को नहीं दे रहे हो ना अब इस टाइम पर भी, तो फिर तो यार क्या ही कर सकते हैं ना। फिर आप नोट्स, सिर्फ नोट्स के पीछे तो मत भागो ना, फिर तो कोई मतलब नहीं है नोट्स का। तो पहले आप लेक्चर जरूर से देख लीजिए, लेक्चर जरूर से देख लीजिए। प्लस पीवाईक्यूज, बहुत सारे लोग पीवाईक्यूज को इंपॉर्टेंस नहीं दे रहे हैं। मैं वापस बता रहा हूं, पीवाईक्यूज जो है वो रिपीट होते हैं, रिपीट होते हैं। प्रूफ भी मैं आपको बना दूंगा इसका कि रिपीट कैसे होते हैं। डायरेक्ट मतलब जो लैंग्वेज है ना, थोड़ी सी इज आर का फर्क करते हैं, बाकी पूरे की पूरा सेम करते हैं, ठीक है। ऑप्शन कभी क्वेश्चन में दे दिया, कभी क्वेश्चन वाला ऑप्शन में दे दिया, इतना ही चेंज करते हैं। बाकी क्वेश्चन जो है, बहुत सारे क्वेश्चन जो है पीवाईक्यूज से रिपीट होते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है। अब इनको कैसे करेंगे, पहले देखो दिन में अपनी आई वन शॉट वीडियो आई, ठीक है, वन शॉट वीडियो आई, ठीक है। फिर शाम को क्या करेंगे अपन, उसकी उसी चैप्टर क्या कर लेंगे, पीवाईक्यू करेंगे, उसी चैप्टर के पीवाईक्यू करेंगे विद एक्सप्लेनेशन करेंगे सब कुछ। तो पहले चैप्टर पढ़ लिया अपन ने, उसके बाद में शाम को अपन पीवाईक्यू उसके कर लेंगे, ठीक है। क्विक रिवीजन, जैसे ही ये बायो का रिवीजन अभी चल रहा है अपना, बायो का जो सिलेबस खत्म हो जाएगा और ऑलमोस्ट होने वाला है। तो जैसे ये खत्म हो जाएगा केमिस्ट्री स्टार्ट हो जाएगी और बायो के बायो जो है इसके क्विक रिवीजन जो वीडियोस हैं वो स्टार्ट हो जाएंगे, जिनके अंदर अपन 10 से 15 मिनट के अंदर चैप्टर को खत्म कर देंगे। तो वो आपके लिए क्विक रिवीजन होगा, जो पहले से पढ़ चुके हैं लोग उनके लिए होंगे, ठीक है। जो समरी उसके अंदर अपन बताएंगे। फिर आएगा Short Notes, ठीक है। नोट्स मैं ऑलरेडी दे रहा था सबको, लेकिन लोग क्या करते हैं सिर्फ नोट्स लेकर भाग जाते हैं, ठीक है। मतलब उनको कोई लेक्चर किसी मतलब नहीं, नोट्स एक बार हाँ, नोट्स इकट्ठे कर लिए भाई, मटेरियल तो तेरे को कहीं से मिल जाएगा, है ना। तो नोट्स इकट्ठे करने में अभी टाइम मत वेस्ट करो, तो 40-50 मिनट मिनट दे सकते हो ना। एक मेजर सब्जेक्ट है आपका biology जो 360 नंबर का आता है, 50% जो है ना इक्विटी उसकी है, ठीक है, 50% जो उसके हैं, तो कम से कम उसको 40 मिनट 50 मिनट तो दे ही सकते हो। और अगर पूरी एनसीईआरटी कवर होती है लेक्चर्स के अंदर तो वो देखना। Short Notes मिल जाएंगे आपको, सारे चैप्टर्स के मिल जाएंगे। तो ये सारा प्लान होने वाला है। जो मेन चीज है वो क्या है, मैं आपको डेली जो टॉपिक प्लानर है वो देने वाला हूं, ठीक है। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे कि हाँ फिजिक्स के अंदर क्या करें, तो जिस फिजिक्स के अंदर जिनकी तैयारी बिल्कुल भी अभी तक नहीं है तो उनके लिए मैं बता रहा हूं, मेरी एक वीडियो बना रखी है जो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जिनके अंदर इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है, जिनके अंदर जिनका वेटेज बहुत अच्छा है ना, जिनका वेटेज ज्यादा है, उन चैप्टर्स की मैंने वीडियो बना रखी है। तो उनके अगर वो आप चैप्टर्स कर लोगे ना तो 120 से ऊपर आपके मार्क्स आ जाएंगे, 110 के आसपास भी आपके मार्क्स आराम से आ जाएंगे अगर वो चैप्टर्स आप अच्छे से कर लोगे। अब आप बोलोगे कहां से करें, तो अभी आप कहां से कर लो, कभी यूट्यूब पर मतलब बहुत सारे टीचर्स हैं तो उनसे आप फिजिक्स कर लीजिए। जैसे ही biology कंप्लीट होगी तो केमिस्ट्री और फिजिक्स को साथ में करने की कोशिश करेंगे, आ, लेकिन फिजिक्स के मतलब सारे जो टॉपिक्स हैं वो क्लियर नहीं हो करवा पाऊंगा, तो जितने भी इंपॉर्टेंट जो जिनका वेटेज अच्छा है वो ही करवा पाऊंगा मैं, ठीक है। तो अभी आप फिजिक्स जो है यूट्यूब पर देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये फिजिक्स के लिए वीडियो वो जरूर देखना जिसके अंदर इंपॉर्टेंट चैप्टर बता रखे हैं और कौन कौन चैप्टर है जिनका वेटेज अच्छा है वो सारे चैप्टर मैंने बता रखे हैं। तो Time Table आपको आपके अकॉर्डिंग मिलेगा, कोई किसी को आप दिन में पढ़ना अच्छा लगता है, किसी को रात में पढ़, तो आपके अकॉर्डिंग आप मुझे बता देना। कहां बताओगे, बताओगे कहां, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, किसका, Telegram चैनल का लिंक दे रखा है, डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक देखा, वहां ज्वाइन कर लेना। और Telegram चैनल का जो डिस्कशन ग्रुप है उसके अंदर मैसेज करना है आपको, क्या मैसेज करना है, क्या मैसेज करना है, Time Table या फिर डेली टॉपिक प्लानर, कुछ भी लिखकर आप मैसेज कर दीजिएगा। उसके बाद में वहां पर आपको मैं मैसेज कर दूंगा, तो आप आ, उस अकाउंट पर मैसेज कर लेना, तो वो आपको सारा पता लग जाएगा ना। तो आप, आपको करना क्या होगा, Telegram चैनल को ज्वाइन कर लेना और उस चैनल के डिस्कशन ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, बस इतना आप कर लोगे, फिर आपको सारी जो प्रोसेस है वो पता लग जाएगी। फिर आप मेरे को मैसेज करके आप बता देना कि हाँ भैया ये सारा सिस्टम है, इतना मैंने पढ़ लिया, इतना सारा कोर्स हमारा बच्चों रखा है। तो उसके बाद में मैं आपको एक Time Table भी दे दूंगा और डेली आपको टॉपिक मैं दे दूंगा, ठीक है। पहले से आपको पूरी लिस्ट दे दूंगा कि हाँ इस तारीख को ये टॉपिक करना है, इस तारीख को ये टॉपिक्स करने हैं, इस तारीख को ये टॉपिक्स करने हैं। और आपका जो रिवीजन है ना, मैं आपको गारंटी दे रहा हूं बहुत अच्छे से हो जाएगा, बहुत अच्छे से आपकी तैयारी हो जाएगी।
वन शॉट वीडियो देखोगे, साथ में पीवाईक्यू करोगे तो एकदम से अच्छी तैयारी हो जाएगी और टेस्ट का भी जुगाड़ करेंगे, टेस्ट भी आपको देने की कोशिश करेंगे, मॉक टेस्ट वगैरह। तो ये सारा प्लान है 60 डेज का। तो अगर आप सीरियस हो तो इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर लेना, ठीक है। दो महीने की बात है, साठ दिन की बात है, चैलेंज एक्सेप्ट कर लो। ये चैलेंज जो है ना, साठ दिन का जो चैलेंज है ये आप एक्सेप्ट कर लो, आपको सात मई को बहुत ज्यादा बेनिफिट होने वाला है। आपका जो स्कोर है वो बहुत ही अच्छा आ जाएगा सात मई को। तो करना क्या है, अगर आप सीरियस हो रहे हो अभी भी तो कमेंट सेक्शन के अंदर लिख देना चैलेंज एक्सेप्टेड, ठीक है, चैलेंज एक्सेप्टेड जिनको एक्सेप्ट करना है, बाकी तो अब जाओगी छोड़ के, ठीक है। तो चैलेंज जिसको एक्सेप्ट करना है वो लिख देना चैलेंज एक्सेप्टेड, और आ जाओ टेलीग्राम चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना इसको, क्योंकि वीडियोस यहाँ पर मिलती रहेंगी आपको। केमिस्ट्री, फिजिक्स, biology सबको कवर करने की कोशिश पूरी रहेगी, बायो केमिस्ट्री को तो करेंगे ही पूरी, ठीक है। तो जैसा भी आपको लगे वीडियो तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना और कमेंट सेक्शन के अंदर लिख देना challenge accepted. Thank you, thank you so much.